Hi everyone, welcome back to Mumma and son team channel. Friends, जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि मैं phonics की ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस लेती हूँ, तो जो भी बुक्स मैं अपनी क्लासेस में यूज़ करती हूँ और वो मुझे यूज़फुल लगती हैं और इसीलिए मैं आपसे कुछ बुक्स शेयर करती हूँ। आप लोगों को मेरी बुक्स बहुत अच्छी लगती हैं और आप लोग, अ, वीडियोस पे बहुत लाइक्स और कमेंट भी करते हैं। तो आज फिर से हम एक बुक का रिव्यू करने वाले हैं, वो है sight words की बुक, जिसमें बहुत सारी एक्टिविटीज़, फ़न और आपको बहुत सारे रीडिंग का मटेरियल भी मिलने वाला है अपने बच्चों के लिए। Dreamlandpublications की बुक है ये, फ्लुएंसी सेंटेंसेस बुक्स पैक। एक ये पैक है, इसके अंदर फोर बुक्स थी और जो इसका प्राइस है फ्रेंड्स, ये चारों बुक्स को मिलाकर जो इसका प्राइस है वो है वन ज़ीरो टू फाइव। अब चलिए देखते हैं कि ये फोर बुक्स जो कि बुक वन, बुक टू, बुक थ्री और बुक फोर करके हमको मेंशन की गई है, तो ये बुक्स कैसी हैं और अगर आप ये बुक्स परचेज़ करते हैं तो आपके बच्चों के लिए ये कैसे हेल्पफुल होएगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के पॉजिटिव कमेंट्स हम लोगों को मोटिवेट करते हैं ताकि हम और भी अच्छी अच्छी बुक्स और वीडियोस आपके लिए प्रिपेयर करें। फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं बुक वन से, फ्लुएंसी सेंटेंसेस। सो, इस बुक में जब मैंने इस बुक को देखा तो मुझे कुछ एक्टिविटीज़ दिखी जो हर sight words के बाद मेंशन की है, जैसे कि कम। तो आप देखिए ये कुछ आइसक्रीम्स है, आपको कम में कलर करना है। इन शॉर्ट, हर sight words के लिए इसमें सेंटेंसेस और उसके साथ-साथ कुछ एक्टिविटीज़ हैं जिसमें कि बच्चे कलर करके भी उस वर्ड को ज़्यादा अच्छे से रिकॉग्नाइज कर सके। स्टार्टिंग में है वर्ड दिया हुआ है, आपको ट्रेस करना है, राइट करना है, फिर आपको रीड करना है। फिर उस वर्ड से बहुत सारे सेंटेंसेस दिए हुए हैं। बुक वन में जो सें-, जो sight words हैं वो बहुत कॉमन sight words हैं जो आप बच्चों को स्कूल में अगर भेजते हैं तो भी जूनियर केजी में से ही वो बच्चों को सिखाए जाते हैं। हालांकि सेंटेंसेस थोड़े से हार्ड आपको लग सकते हैं, बट sight words आपको बच्चों को सिखाना है और कुछ सेंटेंसेस तो बहुत सिंपल और इजी हैं जो आप बच्चों को रीड आसानी से करा सकते हैं। अगर आपका बच्चा थ्री लेटर वर्ड पढ़ सकता है फिर। तो बुक वन में हमने क्या देखा? बुक वन में कुछ इजी sight words जो बिल्कुल बेसिक से बच्चों को स्टार्ट की जाती हैं, कुछ एक्टिविटीज़ हैं जिससे कि आप अपने बच्चों को खुद भी अगर आप बुक में ये टास्क दे दें तो बच्चे खुद भी बिजी रहेंगे इस टाइप के जो टास्क है वो करने में। जितना बच्चे वर्ड को देखेंगे, ढूंढेंगे, कलर करेंगे, उतना ज़्यादा बच्चे वर्ड से फेमिलियर होंगे।
और कुछ पेरेंट्स को ऐसा लगता है कि sight words तो हमें पता है, लेकिन sight words कौन से हैं और हमें कौन से sight words अपने बच्चे के किस लेवल में सिखाने हैं। बच्चा अगर जूनियर केजी में है तब कौन से sight words सिखाने हैं, बच्चा जब सीनियर केजी में जा रहा है तब कौन से sight words सिखाने हैं। तो उसके लिए ये बुक्स बहुत बेस्ट है क्योंकि आपको बिल्कुल लेवल वाइज दिए हुए हैं, थोड़ा थोड़ा करके सेंटेंसेस दिए हुए हैं। आपको एक एक दो दो वर्ड भी अगर आप वीकली प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपके बच्चों की रीडिंग बहुत अच्छे से इम्प्रूव हो सकती है। ये बुक टू है, इसमें कुछ और सेट ऑफ sight words हैं। जो वर्ड्स हैं वो मेंशन करके सेंटेंसेस दिए हुए हैं सेम sight words से। पैटर्न सब में सेम है कि ट्रेस करना है, राइट करना है और फिर रीड करना है। एक्टिविटीज़ हर एक वर्ड के पीछे अलग से दी हुई है ताकि बच्चों को ये बुक्स इंटरेस्टिंग लगे, बच्चे आपके साथ अपने आप अपनी मर्ज़ी से बैठे कलर्स के साथ, विदाउट कि आप चलो पढ़ना है रीड करना है, इस तरह से बच्चों को प्रैक्टिस कराएं। जितना बच्चे एक्टिविटीज़ के थ्रू sight words लर्न करते हैं उतना ज़्यादा बच्चे उन वर्ड्स को रिकॉग्नाइज करते हैं। ये देखिए, हर एक्टिविटी डिफरेंट डिफरेंट है। कोई भी वर्ड बच्चा सीख रहा है, जैसे बच्चे ने सून सीखा तो यहाँ पर सिंपल सेंटेंसेस भी है, आपका बच्चा इजीली पढ़ भी सकता है अगर उसको थोड़ी बहुत भी रीडिंग आती है। और कुछ हार्ड वर्ड्स हैं जो आप बच्चे को बोल सकते हैं, जैसे कि grown, little plant was soon grown, इस तरह से, या फिर स्प्रिंग। सिंपल sight words के साथ राइट द वर्ड, और फिर देखिए यहाँ पे बच्चे को वर्ड को ढूंढना है। तो ऐसे डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं जो हमें भले ही इतनी इंटरेस्टिंग नहीं लगे लेकिन बच्चों को बहुत अच्छी लगती हैं। ये देखिए, और सबसे अलग बात है जब वो कलर करते हैं और ख़ुद अपना पढ़ाई में ही अपना वर्ड्स ढूंढ लेते हैं या फिर उनको कलर करते हैं या फिर बिज़ी रहते हैं, तो बच्चे स्क्रीन से भी दूर रहते हैं। सो राइटिंग और रीडिंग दोनों ही आप इन बुक से कर सकते हैं। ये लेवल वन और लेवल टू है। इसके बाद देखते हैं लेवल थ्री। तो अब आपको मटेरियल क्या है ये तो समझ में आ गया है। लेवल थ्री में क्या होगा, एक्टिविटीज़ भी रहेंगी, सब कुछ सेम रहेगा, सिर्फ जो वर्ड्स हैं, जो सेंटेंसेस हैं फ्रेम किए हुए, वो थोड़े से हार्ड हो जाएंगे। ये देखिए, ताकि आपका बच्चा जैसे ग्रेड वन में जाने जाने वाला है या फिर ग्रेड वन में है, तो बच्चों के लिए सिंपल हैज़ हैड का टॉपिक या फिर हर कहाँ पे लगता है, ये सब अ, सीखने के लिए भी बहुत अच्छा है। हिम, हर, हिस, इस तरह से जो सेंटेंसेस है, जैसा कि मैंने बताया कि वो थोड़ी सी एडवांस रीडिंग है। बच्चों को जब थोड़ा रीडिंग आ जाए उसके बाद ये लेवल्स, इसके बाद ये बुक्स आप यूज़ कर सकते हैं।
तो अगर आपका बच्चा ग्रेड वन में है तो आप, और अगर आपको चाहिए कि कुछ ऐसी बुक जिसमें वैरायटी प्रैक्टिस राइटिंग भी हो, कलरिंग का स्टफ़ भी हो, बच्चे रीड भी करें, बट एक ही बुक से बच्चे बहुत सारे सेंटेंसेस पढ़े, sight words कहाँ पर कौन से वर्ड में आता है और किस तरह से sight words को यूज़ करके सेंटेंसेस फ्रेम किए जाते हैं, फिर आपके लिए ये बुक्स का सेट बेस्ट है। फ्रेंड्स, मैं किसी भी बुक का प्रमोशन नहीं करती हूँ। मेरी अपनी क्लास में जो मुझे बुक्स इजी लगती हैं बच्चों के लिए, बच्चों को इंटरेस्टिंग लगती हैं, बच्चे पढ़ते हैं, उन्हें कलरफुल लगती है, तो मैं वही बुक्स आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि ऐसे बहुत से लोग हैं जो लोग घर पे ही अपने बच्चों को प्रिपेयर करा रहे हैं। तो जो बच्चे घर पे अपने बच्चों को प्रिपेयर करा रहे हैं और स्कूल में कई बार phonics उतने ज़्यादा अच्छी तरीके से नहीं हो रहा है अगर, तो आप घर पे भी बच्चों को रीडिंग करा सकते हैं। सिर्फ आपको प्रॉपर बुक्स चाहिए, क्योंकि जॉली phonics के थ्रू अगर आप अपने बच्चों को रीड कराएंगे तो बच्चे बहुत जल्दी और बेटर रीडिंग सीखेंगे। ये देखिए, सो एक्टिविटीज़ मुझे इस बुक में सबसे बेस्ट लगी। नेक्स्ट वीडियो में मेरे पास Dreamlandpublications की आ, कुछ और भी बुक्स हैं या फिर sight words की और भी बुक्स हैं। सो मैं सभी के साथ आपको कंपेयर करके भी बताने वाली हूँ कि आपके लिए कौन सी बुक्स में या फिर किस sight words की बुक में कैसा है। अभी तक ये बुक्स मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। आप डिफरेंट बच्चों को भी, अगर आपके दो बच्चे हैं तो भी आप अलग-अलग बच्चों को दे सकते हैं, या फिर अगर आप अपनी क्लासेस भी लेते हैं, बच्चों की ट्यूशन्स लेते हैं, फिर भी आपके लिए ये यूज़फुल है। तो ये बुक्स एक ही सेट में है जो यूज़फुल है। और चारों बुक्स का अगर हम प्राइस देखें तो हमें कंपैरेटिवली ये प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं लगता, वन ज़ीरो टू फाइव, क्योंकि ये फोर बुक्स का पैक है और एक ऐसी बुक है जिसमें रीडिंग के लिए भी आपको मिलता है, आपको राइटिंग के लिए भी मिलता है, एक्टिविटीज़ और कलरिंग के लिए भी। कुछ भी आप और बुक्स लेते हैं उसमें सिर्फ रीडिंग हो सकता है या फिर सिर्फ राइटिंग। सो ये जो बुक्स हैं आपको रीडिंग, राइटिंग और कुछ कुछ एक्टिविटीज़ भी मिलेंगी, जिससे कि आपका बच्चा मुझे लगता है ज़्यादा इंटरेस्ट लेगा, क्योंकि जो है वर्ड्स वो से एक्टिविटीज़ में भी देखेगा तो बच्चे को जल्दी से इजीली लर्न भी हो जाएंगे वो वर्ड्स। होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। वीडियो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप लोग जब पॉजिटिव कमेंट्स करते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है और हम लोग आने वाले वीडियोस को बनाने के लिए भी मोटिवेट होते हैं। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।